कि पीच में अच्छा श्रॉड यहां पर पिछला मैज साभी क्रिकेट क्लाब भुश्यारपूर ने बहुती बड़े मार्जिन से जीता है तो अभी भी ये ग्रुप काफी जीवित साभी क्रिकेट क्लाब भुश्यारपूर करीब अपना हमारे साथ पहली बारी इस टूनामेंट में शामिल हुए डीपे से माचल अलांकि उनके कुछ प्लेयर्स जो है हमारे साथ पहले भी खेल चुके हैं तो एक मोटे पर लग जो है ये मैच डॉमिनेट कर जाएगी पर हमारी काफी पुरानी टीम हर्याना क्रिकेट कैडमी काफी देर से हमारे साथ जुड़ी हुई और बेहतरीन उन्होंने प्रदेशन किया तो ये मैच जो है खर्याना क्रिकेट गानमी ने पंद्रा रन से जीता और अपना खाता खोला इस ग्रूप में मैं पहले बुलाना चाहूँगा डीपेस सिमाचल की कप्तान अरुन कालिया जी को जी आप पहले भी इस टुड़नामेंट में खेल चुके हैं जलंदर स्पोर्ट्स क्लब की तरफ से आय थे तो काफी एक्सपिरेंस तो मैंने बोलूगा पर कुछ एक्सपिरेंस तो आपको विकेट का था और आप बली बांती जानते हैं कि बड़ा ग्राउंड है क्या रन न क्यां बंड आप सिरूब कैसा तूरन भालन हीं आपको बातर अपन अनोप्र किंग तर आप की क्या तुर्य बड़ाय खेल ग्रिंट ने जी जी टेगा। गाजा बाटर के जो ये मैच जीता है वो उसका जो पूरा श्रे तो नहीं कहूंगा पर बहुत जादा जो एक जिम्मा जो है वो रॉनल कभास को जाता है जो हमारे आज के मैन अफ दी मैच है बेहतरीन गेंद बाजी इस एक्सपीरियंस खिलाडी दौरा जो हमें अपने टीम को कैसे जीतना है और अपने आपको कायम रख दूरुप में अगर फिल्डर साथ देते हैं तो कोई भी तारगे यहां पर एजी नहीं है तो हमने बस बीच में यहीं बात परे दी कि अपने बेसिक्स पर रहेंगे बॉलर और फिल्डर उनक असाथ रहेंगे अपकी टीम की बॉड़ी लैंग्वेज से जिस तरह से आप दूसर को पैक अप कर रहे थे हमारे आज के मैन अफ दी मैच के स्पॉंसर है मिस्टर दरामवीर सिंग जसरोटिया जी हमारे एक्स रांजी प्लेयर और वो सम्मानित करेंगे हमारे मैन अफ दी मैच रॉनक डबास को बास का मैच है वो साभी क्रिकर क्लब हो शारपुर और डीपियस हमाचल के बीच में खेला जाएगा और जो दूसरा मैच है वो जी एसाई टाइगर्स कश्बीर और हराना क्रिकर कैप्पी डासा बार्णो के बीच में खेला जाएगा थैंक यू